तो फ्रेंड्स इस वीडियो में देखेंगे मध्य प्रदेश वन रक्षक जेल प्रहरी में जो आपके फिजिक्स के क्वेश्चन आ रहे हैं उन क्वेश्चंस को देखेंगे। और देखिए ये सारे सारे क्वेश्चन जो हैं आपको पता है कि अगर आपने एग्ज़ाम दिया होगा, ओके, जितने भी स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया उन सभी को पता है तीन से चार क्वेश्चन जो है न्यूमेरिकल जो आ रहे हैं फिजिक्स से पूछे जा रहे हैं। और आप लोगों को जितने भी स्टूडेंट का एग्ज़ाम बचा हुआ उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इसमें जो है क्वेश्चन हम करेंगे जो एग्ज़ाम में आए हैं, प्लस उनके साथ साथ प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करेंगे। कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन हैं और कुछ एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। ओके, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए बहुत सारी वीडियोस जो है मैं डालते रहता हूं, जो कि डे बाय डे आती रहती हैं, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्ज़ाम के लिए। अगर चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें, एस एस सी आ रहा है, परसेंटेज आ रहा है, प्रॉफिट लॉस आ रहा है, रेशो प्रोपोर्शन आ रहा है और आपके बॉडमास और सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन मैक्सिमम आपके देखने के लिए मिल रहे हैं। ओके, और एडवांस से एक या दो क्वेश्चन मिल रहे हैं ज़्यादातर। ओके, आप देखेंगे ज्योमेट्री से एक एक क्वेश्चन जरूर आ रहा है। तो ज्योमेट्री में से अगर हम बात करें चतुर्भुज में से, त्रिभुज में से और सर्कल में से, ये तीन चीज़ पढ़ लीजिएगा, उसके अलावा तो कुछ हैवी नहीं है, ये तीन ही है। ओके, मेजरली आपको जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो आपको फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं ज्योमेट्री में। ओके, इसी प्रकार अगर हम बात करें परसेंटेज में कैलकुलेशन है, बाकी कुछ नहीं है। ओके, अगर हम यहाँ पर हम क्वेश्चन करेंगे किसके, केमिस्ट्री और फिजिक्स के, तो इसके साथ में न्यूमेरिकल करेंगे केमिस्ट्री के और सॉरी न्यूमेरिकल करेंगे फिजिक्स के, केमिस्ट्री के क्वेश्चन जो है वो मोलर जो है द्रव्यमान निकालना वगैरह है वो भी मैं सिखाऊंगा। लेकिन ये फर्स्ट वीडियो है तो इसमें हम फिजिक्स के क्वेश्चन करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, आने वाले एग्जाम में भी आपको ये देखने के लिए मिलेंगे। ओके, इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी? इसकी पीडीएफ मिलेगी telegram Group पर, सभी के सभी वीडियो या फिर पीडीएफ जो है आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। ओके, तो देखिए ये कुछ फॉर्मूले हैं, इस फॉर्मूले को मैं अगर आपको समझाने जाऊंगा, गति के नियम समझाने जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम समय लग जाएगा, वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो इन क्वेश्चंस को आप ऐसे ही याद कर सकते हैं। ओके, त्वरण को हम बोलते हैं, त्वरण क्या होता है? त्वरण देखिए वेग यानी कि प्रारंभिक वेग, ओके, और अंतिम वेग का डिफरेंस होता है। तो हम अंतिम वेग और माइनस अंतिम वेग को हम बी से डिनोट करते हैं। ओके, स्मॉल we और स्मॉल you से हम जो है प्रारंभिक वेग को करते हैं। टी आपका समय होता है इस प्रकार का। आपके ये गति के नियम है, गति का नियम फर्स्ट, सेकंड और थर्ड है। ओके, ये तीनों गति के नियम है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये एस जो होता है वो दूरी को डिनोट करता है, वी जो है अंतिम वेग है, यू जो है आपका क्या है यहाँ पर आ, अंतिम वेग होता है, मतलब प्रारंभिक वेग होता है। ए जो है यहाँ पर क्या है, एक्सेलरेशन है या त्वरण बोल सकते हैं हम इसे। ओके, इसी प्रकार यहाँ पर भी सारी चीज़ आपको यहाँ पर एफ जो है बल है या फोर्स फोर्स लगते हैं। ओके, यहाँ पर डेल्टा पी क्या है, संवेग में परिवर्तन, मतलब संवेग में अंतिम वेग और माइनस प्रारंभिक वेग जो है वो क्या होता है वो आपको यहाँ पर दिया गया है। तो ये हम फॉर्मूले यूज़ करेंगे। हमारे पास 14 क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आए हुए हैं और हम करेंगे गति और बल से संबंधित प्रश्न। ओके, चलिए स्टार्ट करेंगे पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन जो है बहुत इजी मैंने लिया हुआ, जिससे कि आपको थोड़ा सा बने रहे स्टूडेंट। ओके, क्वेश्चन क्या है, देखिए इस क्वेश्चन को आप time and time and distance वाले क्वेश्चन से भी कर सकते हैं।
नहीं तो आपको देखिए मैंने ये क्वेश्चन इसलिए लिया है, कभी-कभी क्या स्टूडेंट ये सोचता है कि देखिए ये मोटर की चाल वगैरह दी है तो हो सकता है ये क्वेश्चन जो है टाइम एंड वर्क से नेवर है। ये एक्चुअल में है किसका, ये जो है गति के नियम पर ही आधारित है। क्वेश्चन है यदि कोई मोटर कार 20 किलोमीटर प्रति घंटे, 20 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में, ओके, 40 किलोमीटर की दूरी दू, ओके, दूरी जो है दूसरे घंटे में और अंत में 30 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में जो है वह पूरी करती है। ये दूसरे घंटे में नहीं, ये आपको ये दूसरा घंटा का मतलब जो है आपको एक और घंटा वो ले रहा है, यहाँ पर एक घंटा और ले लीजिएगा, ठीक है। तो आपको ये पता है औसत चाल क्या होती है, एवरेज स्पीड होती क्या है। एवरेज स्पीड होती है आपकी कुल दूरी, यानी कि टोटल जो डिस्टेंस है वो, ओके, अपॉन में आपका जो समय लग रहा है, यानी कि जो आपका टाइम लग रहा है वो। तो यहाँ पर देखिए एवरेज आपकी स्पीड क्या होगी, पहले तो देखिए सभी जो जितनी भी दूरियाँ हैं उनको प्लस कर लीजिए, 20 किलोमीटर पहले है, फिर 40 किलोमीटर है, फिर 30 किलोमीटर है, ओके। और आपको समय कितना कितना दिया, एक किलोमीटर, एक सॉरी एक घंटा, फिर दूसरा घंटा, फिर तीसरा घंटा, यानी कि ये जो है आपका 30 और यहाँ पर 70, 70, 80, 90, तो 90 बटे यहाँ पर 3 आ जाएगा, ओके। अब देखिएगा यहाँ पर दिक्कत क्या होती है, स्टूडेंट को दिक्कत आती है कि ऊपर दिया है आपको किलोमीटर, ठीक है, नीचे आपको क्या दिया है, घंटा दिया है, तो किलोमीटर पर हावर में स्पीड आएगी तो उसको आपको मतलब औसत चाल आएगा किलोमीटर पर आवर में। तो ये दिक्कत नहीं है, ये थोड़ा सा आपको अभी लॉजिक समझ में आएगा, ओके। ये तो बहुत सिंपल है, लेकिन कभी-कभी क्या स्टूडेंट को मीटर से किलोमीटर में, मीटर से सेकंड में, सेकंड स्क्वायर में, ओके, न्यूटन पर मीटर में, ऐसे जो है थोड़ा दिक्कत आता है, वो भी मैं समझाने चले जाऊंगा, ओके। तो यहाँ से काटेंगे तो कितना आएगा, तीन तरका नौ, ओके, तो यहाँ पर आएगा तीस किलोमीटर पर आवर, ऑप्शन नंबर आएगा 2, क्या आएगा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, ओके। ये जो है आपका क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। ये सिंपल क्वेश्चन था इसलिए सिंपली तरीके से सॉल्व हो गया, लेकिन अब थोड़े से क्वेश्चन जो है टफ आएंगे। देखिए क्या है क्वेश्चन, कोई मोटर कार अपने वेग को 40 मीटर प्रति सेकंड से बढ़ाकर लिखना था। देखिए क्वेश्चन एग्जैक्टली ऐसे ही आया था, बस वैल्यूज़ चेंज थी, ओके, स्टूडेंट को याद नहीं है तो वैल्यूज चेंज थी, बाकी क्वेश्चन वही है। क्वेश्चन है कोई मोटर कार अपने वेग को 40 मीटर प्रति सेकंड से 60 मीटर प्रति सेकंड 5 सेकंड में बढ़ा देता है, मतलब 40 से पाँच, 40 से 60 कर रहा है तो वो 5 सेकंड समय ले रहा है, ओके। कार का त्वरण क्या है, कार का एक्सेलरेशन या त्वरण जो है वो क्या है। अब देखिएगा हमें दिया क्या क्या है ये पता होना चाहिए, हमें क्या क्या दिया है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, क्या क्या दिया है और निकालना क्या है ये हमें पता होना चाहिए। अगर यही नहीं पता तो हम जो है कुछ नहीं कर पाएंगे एग्जाम में, हम बैठे रह जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या क्या पता है, तो देखिए आपका टाइम जो है हमें पता है, क्या पता है हमें, टाइम यहाँ से पता है हमारे पास, ठीक है। ये है टाइम यानी टी जो है हमारा फाइव सेकेंड है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या क्या पता है, फाइव सेकेंड हो गया। उसके बाद हमारे पास दो स्पीड दी है, यानी कि आपका प्रारंभिक, प्रारंभिक को बोलते हैं, इसका स्मॉल you से हम डिनोट करते हैं, प्रारंभिक है चालीस, ओके, चालीस मीटर प्रति सेकेंड, और अंतिम को भी स्मॉल भी से करते हैं, ये साठ मीटर प्रति सेकेंड है, ओके। अब यहाँ पर एक फॉर्मूला आपको याद आ रहा होगा, हमें निकाल का निकालना क्या है, त्वरण निकालना क्या है, त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन हमें निकालना है, ठीक है, ओके। क्या निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है। तो त्वरण बराबर क्या होता है, एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है आपका वेग में परिवर्तन। वेग में परिवर्तन मतलब कि आपका अंतिम वेग माइनस आपका प्रारंभिक वेग अपॉन टी यानी समय, ओके। आपका यहाँ आपका त्वरण निकालना है तो आपको अंतिम वेग कितना है, आपका अंतिम वेग है साठ, ओके, माइनस प्रारंभिक वेग कितना है चालीस, अपॉन में कितना टी, टी कितना है पचास, पाँच है, तो घटाएंगे तो कितना बचेगा बीस, ओके, आपका पाँच आएगा। अब देखिए ये जो आपका वेग है वो मीटर प्रति सेकंड में है, मीटर ओके प्रति सेकंड में है, और आपका जो समय है, ओके, क्या है, समय है वो भी सेकंड में है, किसमें है, समय है सेकंड में। तो समय सेकंड में यानी कि समय जो हो जाएगा स्क्वायर, सेकंड स्क्वायर में आ जाएगा, तो यहाँ पर मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में आंसर आएगा। तो पाँच चौक बीस यानी कि चार कितना आएगा, चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर या चार मीटर प्रति, आपको इसको स्क्वायर को यह है आप जो है मतलब इस स्क्वायर कहिए या कुछ भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओके, पावर टू बोलते हैं कई लोग, ओके स्क्वायर बोलते हैं। तो ऑप्शन आ गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या है। देखिए एक वस्तु स्थिर स्थिति में आ, स्थिति से आरंभ होकर, यानी कि उसकी स्थिति कैसी आरंभिक, यानी कि उसका ये यू है मतलब प्रारंभिक वेग कैसा है उसका ज़ीरो है, से होकर चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के निरंतर त्वरण से स्थानांतरित होती है। आठ सेकंड बाद इसकी गति कितनी होगी। हमें दिया क्या क्या है ये हमें पता है भाई, क्या क्या दिया है तो हम वो लिख लेते हैं। देखिए लिखना मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपका लिखना आवश्यक है, मैं बस आपको समझाने के लिए चीज़ लिख रहा हूँ, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। जिससे क्या समझ में आता है तो आपको फॉर्मूला दिमाग में ड्राइव हो जाता है कि ये ये फॉर्मूला यहाँ पर लगने वाला है, ठीक है। तो देखिए हमें समय क्या दिया है, पहले तो हमें समय के स्मॉल टी हमें दिया आठ सेकेंड, ठीक है। आपका प्रारंभिक वेग यानी कि ज़ीरो दिया है यू, आपका अंतिम वेग जो है कितना दिया आठ सॉरी चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ओके। और निकालना क्या है आपको, कितनी गति है, गति मतलब आपको निकालना है, क्या निकालना है, आपको गति मतलब इसकी गति कितनी है, लास्ट तक आपको गति निकालना है, यानी कि अंतिम में गति निकालना है, ठीक है, ओके, यानी कि अच्छा याद, ओके, ये त्वरण दिया है, सॉरी फॉर दैट। अच्छा ये जो दिया है आठ सेकंड वो त्वरण दिया है, निरंतर बढ़ रही है ना, तो निरंतर बढ़ रही है तो आपको ये यू दिया है, यू मतलब ए दिया है, ए कितना है चार मीटर, आपको निकालना है वी, क्या निकालना है वी, अंतिम वेग आपको निकालना है। तो हमें एक फॉर्मूला याद आ रहा है, क्या आ रहा है, आपकी गति का कौन सा नियम है भाई, जल्दी से बता दीजिएगा। गति का पहला नियम है, ओके, पहला नियम v बराबर u plus A plus into T, ये जो है आपका जो है फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ होगा। तो ये प्रारंभिक वेग कितना ज़ीरो, ए कितना एक्सेलरेशन आपके पास कितना है चार, ओके, टी कितना है आपके पास, टी मतलब समय कितना दिया आठ सेकंड, ओके, आठ सेकंड दिया। देखिए एसआई में यूनिट है तो एसआई में रहने दीजिएगा, अगर क्वेश्चन का आंसर जो एसआई यूनिट में है और सब एसआई में है तो एसआई में बना लीजिए, नहीं तो आपको चेंज करना पड़ेगा। एक क्वेश्चन में बता चेंज करके बताऊंगा कि कैसे चेंज करना है, ठीक है। आठ चौक बत्तीस, कितना है बत्तीस मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड। ऑप्शन कहाँ दिया थर्टी टू, ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपको फॉर्मूले आने चाहिए, फॉर्मूले आते हैं तो क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल हो जाता है। अगला क्वेश्चन, एक कार विराम अवस्था में चलकर 0.1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर त्वरण की दर से चार मीटर तक चलती है, चार सॉरी चार मिनट तक चलती है, ओके। इस कार द्वारा तय की गई दूरी कितनी है, तय की गई दूरी कितनी है, हमें पता होना चाहिए क्या क्या हमारे पास है। पहले तो हमारे पास क्या क्या है भाई, यहाँ पर देख लीजिए, तो त्वरण दिया है, त्वरण मतलब आपका एक्सेलरेशन दिया हुआ है, क्या दिया है आपको यहाँ पर, ये जो दिया है चलकर इतना त्वरण की गति से, ठीक है, वन पॉइंट कितना दिया आपको मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए एक्सेलरेशन हमें कितना दिया, त्वरण 0.1, ओके। फिर उसके बाद आपको दिया हुआ है यहाँ पर आज चार मिनट, चार मिनट दिया है, टाइम समय कितना दिया है चार मिनट दिया है। अच्छा ये चार मिनट जो दिया है क्या एसआई यूनिट है? नहीं, ये आपको चेंज करनी पड़ेगी सेकंड में, क्योंकि आंसर जो है हमें सेकंड में लेकर आना है, ठीक है। तो सेकंड में लेके आने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें साठ का इंटू करना पड़ेगा, यानी कि आपका 240 सेकेंड्स हो गए हैं, ठीक है। क्या होगा 240 सेकेंड हो गए हैं, ठीक है, ये टी बराबर 240 सेकेंड हो गए। अब आपको और क्या दिया है, यू आपका ब्रा ओके विराम अवस्था है, यानी कि प्रारंभिक वेग कितना है, यू जो होगा वो आपका ज़ीरो हो जाएगा। यू क्या है, प्रारंभिक वेग यू है। तो आपको निकालना क्या है, दूरी। तो दूरी के लिए आपको होगा जो आपका फॉर्मूला होगा वह ओके गति का जो है सेकंड जो नियम है, ओके सेकंड वाला जो नियम है वो लग जाएगा। क्या आंसर लगेगा, गति का द्वितीय नियम यहाँ पर लग जाएगा। तो दूसरे नियम क्या है, आपकी दूरी बराबर होता है प्रारंभिक वेग आपका into T okay plus one by two okay और ए इंटू टी का स्क्वायर, ठीक है। ये जो है आपका फॉर्मूला है, इसको आपको याद कर लेना है, ओके, कैसे भी कर कर, बहुत ही सिंपल है। अगर आपने थोड़े बहुत फिजिक्स पढ़ा होगा तो बिल्कुल आपको याद हो गया होगा, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ओके। यहाँ से हमारे पास क्या क्या, यू की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है, तो टी की वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी, तो करने की ज़रूरत नहीं है। One by two A acceleration कितना है हमारे पास, एक्सेलरेशन है दो सौ चालीस, ओके। टी कितना है आपके पास, टी जो है यानी समय कितना है आपके पास, आपके पास सॉरी सॉरी समय एक मिनट रुक जाइएगा, एक्सेलरेशन तो हमारे पास ज़ीरो पॉइंट वन है, टी यानी समय जो है दो सौ चालीस, दो बार लिख लेता हूँ, कोई दिक्कत है किसी को, ओके, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस लिख देता हूँ मैं आपको। यहाँ से मैंने इसको काटा तो एक सौ बीस बचेगा, कितना बचेगा, एक सौ बीस बचेगा। अब एक काम करिए, यहाँ पर देखिएगा पॉइंट कितना दिया है, वन दिया है। अगर मैं पॉइंट वन का इसमें मल्टीप्लाई करूँगा तो ज़ीरो हट जाएगा, यानी दो सौ चालीस का मल्टीप्लाई मैं डायरेक्ट ओके बारह में कर देता हूँ तो क्या होगा आपके पास ज़ीरो आ जाएगा, ओके बारह, ओके बारह चौक अड़तालीस की आठ कितना आएगा, यहाँ पर अड़तालीस की आठ आएगा, ओके। फिर से यहाँ पर कितना चार, बारह दूनी चौबीस और यहाँ पर चौबीस पच्चीस, ओके अड़तालीस या अट्ठाईस हो गए। अब देखिए आंसर जो आया है वो मेरे मीटर में आया है, किसमें आया, मीटर में आया है, ठीक है। आंसर क्या आया है मेरा, मीटर में आंसर आया है, लेकिन मुझे आंसर जो दिया है वो किलोमीटर में दिया है, तो कन्वर्ट कर दीजिए, कुछ नहीं करना है आपको, एक हज़ार का भाग दे देना है, जीरो से जीरो काट देंगे, एक दो जीरो, यानी कि टू पॉइंट एट एट आपका आंसर आएगा, two point eight eight kilometre is the correct answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है। एक कार विरामावस्था में ज़ीरो पॉइंट वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर त्वरण की दर से चार मिनट में तय जो है, चार मिनट में तय ओके मतलब चलती है, ओके चलती है, चार मिनट तक चलती है, तय नहीं लिखा, तक चलती है। चार मिनट बाद इसका वेग क्या है, चार मिनट के बाद वेग आपको पता करना है। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको त्वरण दिया है, आपको समय दिया है और आपको वेग निकालना है। वेग मतलब कि अंतिम वेग निकालना है। प्रारंभिक वेग क्या है, ज़ीरो है, तो आपको एक पता है जो है आपका, आपका फर्स्ट लॉ ऑफ जो मोशन है वो क्या है, v equal to U plus A T, okay, यानी कि गति का प्रथम नियम जो है वो आपका ये है। तो आपको u कितना दिया, ज़ीरो, यानी कि आपके प्रारंभिक वेग ज़ीरो था, a यानी कि आपका त्वरण पॉइंट वन आ गया, ओके, t कितना है, समय है आपका चार मिनट, ओके। अब चार मिनट दिया है आपको, तो चार मिनट को क्या कर लीजिए, इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए, साठ का मैंने भाग दिया तो कितना हो गया दो सौ चालीस। अब दो सौ चालीस हो गया, दो सौ चालीस आपके पास मल्टीप्लाई में पॉइंट वन है, तो एक काम करिए इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए, चौबीस आ जाएगा, चौबीस मीटर प्रति सेकंड, क्या आ गया चौबीस मीटर प्रति second. Option number two is the correct answer, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
कोई रेलगाड़ी ब्रेक लगाने के कारण छः मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का मंदन अनुभव करती है। मंदन अनुभव करना का मतलब वो रुकावट जो है उसमें आ, जो है आ जाती है। क्या जाती है? मंदन, यानी निगेटिव जो है त्वरण कैसा है? निगेटिव है। ओके, करती हुई कर, करती हुई दो सेकंड में रुक जाती है, यानी कि उसका आ, जो अंतिम जो अंतिम वेग है वो कितना है? ज़ीरो है। ओके, आ, इस रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी क्या है? इस रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी आपको पता करनी है। अब देखिए हमारे पास है क्या क्या और निकालना क्या क्या। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आपको इसको निकालने के लिए थोड़ा सा पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पर हमें मंदन यानी कि हमें जो है निगेटिव जो है त्वरण मिल रहा है। ओके, यानी कि ये जो है हमारे पास क्या मिल रहा है, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एक एक जगह पर। ओके, मंदन यानी त्वरण आपको छः माइनस सिक्स मिल रहा है। ठीक है, v यानी कि आपका जो अंतिम वेग है वो ज़ीरो मिल रहा है, जो गाड़ी है वो रुक रही है। टी बराबर क्या है आपके पास? टी है दो सेकेंड। क्या है? टी है दो सेकेंड। अब हमें निकालना क्या है यहाँ से, हमें निकालना है इस आपका आ, तय की गई दूरी। तय की गई दूरी का मतलब हमें एस निकालना है। क्या निकालना? एस निकालना है। तो एस हमारे पास कहाँ कहाँ पर आता है? एक तो एस गति के द्वितीय नियम में आता है और तीसरे नियम में आता है। ओके, तो आपको पहले तो एक चीज़ करनी होगी, आपके पास क्या क्या नहीं है। ओके, अगर आप फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन लगाते हैं v equal to U okay plus A T, ठीक है, तो इसमें एस तो है ही नहीं है, नहीं है। ओके, आप अगर सेकंड लॉ ऑफ मोशन लगाते हैं तो S equal to U into T plus one by two A T square, ठीक है। तो आपको क्या चीज़ चाहिए? आपको ज़रूरत पड़ेगी यू की, आपको ज़रूरत पड़ेगी यू की। यहाँ पर क्या ज़रूरत पड़ेगी भाई? आपको यू की ज़रूरत पड़ेगी, यानी अंत जो प्रारंभिक वेग है उसकी ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। तो प्रारंभिक वेग को निकालने के लिए हम फर्स्ट जो है लॉ ऑफ मोशन यानी कि पहला गति का पहला नियम जो है हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इसका इस्तेमाल करेंगे। चलिए इसका हम यूज़ करते हैं, क्या आएगा देखते हैं। तो देखिए v बराबर यानी कि v की वैल्यू ज़ीरो है, u हमें नहीं पता, u हमें निकालना है। ओके, t a मतलब एक्सेलरेशन कैसा है, माइनस में है। ओके, t क्या है आपका टू है, तो ये कितना आ गया आपका छः दूनी कितना आ गया, ये बारह आ गया। कितना आ जाएगा आपका, ये बारह आ जाएगा। ओके, ये माइनस में आएगा, u यहाँ पर चला जाएगा। ओके, तो ये आपका बारह आ जाएगा, यानी कि आपका प्रारंभिक वेग जो है वो क्या है, ट्वेल्व है। प्रारंभिक वेग जो है ट्वेल्व मीटर प्रति सेकंड है। ओके, ये प्रारंभिक वेग हमारा पास हमारा ये आ गया। अब हमारे पास आपको डिस्टेंस निकालनी है, तो डिस्टेंस मतलब एस बराबर निकालनी है। एस में आपका जो फॉर्मूला आता है U U T plus one by two A T square होता है। ठीक है, तो यू हमारे पास है कितना है, बारह है, ए हमारे पास क्या है आपको, अब सॉरी टी आएगा, टी कितना है, टाइम टू है, okay, plus one by two. A कितना है हमारे पास, फिर से आपका ए जो आएगा तुरंत जाएगा, माइनस में आएगा सिक्स, ओके। एक्सेलरेशन जो है हमारा क्या था, मंदन जो है मतलब डिक्रीजमेंट जो है आपको माइनस सिक्स जो है मिल रहा था, ठीक है। और टू जो है टू के ऊपर स्क्वायर लगा दीजिए, ओके। इस टू को इस स्क्वायर से काट दे क्योंकि दो दूनी चार होते हैं वैसे भी, तो छः दूनी आपको कितना मिल जाएगा यहाँ पर बारह मिल जाएगा। यहाँ से कितना मिला बारह, माइनस का बारह मिलेगा, यहाँ से कितना मिलेगा ट्वेंटी फोर, तो ये कितना आएगा बारह, कितना आएगा बारह, ओके। तो आपका आंसर आएगा बारह मीटर। क्या आएगा answer, twelve metre is the correct answer, ठीक है। चलिए, अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था आप लोगों के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है, कोई वस्तु बीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है, ओके। चाल कितनी है बीस मीटर प्रति सेकंड, यानी कि प्रारंभिक वेग कितना ट्वेंटी मीटर प्रति सेकंड। एक बस में ब्रेक लगने के कारण बीस, पच्चीस मीटर प्रति सेकंड का मंदन उत्पन्न होता है, यानी कि एक्सेलरेशन जो है माइनस में है, उसको जो मंदन जो है आपका डिक्रीजमेंट जो है वो माइनस ट्वेंटी फाइव मीटर प्रति सेकंड का है। यह बस कितने समय में विराम में पहुंच जाएगी, यानी समय आपको बताना है। आपको देखिए क्या क्या दिया है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गया है कि क्या क्या, देखिए आपका जो फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है, अगर आप ऐसे न्यूमेरिकल करना चाहते हैं तो दो चीज़ आपको पता होना चाहिए। पहला फॉर्मूलेज आपको याद होना चाहिए, दूसरी आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि ये इसमें दिया क्या क्या है और कौन सा फॉर्मूला लगेगा। जिस प्रकार हम मैथ में करते हैं उसी प्रकार यहाँ पर भी करना होता है, ओके। तो यहाँ पर हमें यू दिया है, वो प्रारंभिक जो है आपको वेग दिया है वो कितना है ट्वेंटी, ओके। आपको एक्सेलरेशन माइनस में ही दिया हुआ, मंदन दिया है तो माइनस में ही आएगा, ओके ट्वेंटी फाइव। आपका समय आपको निकालना है, समय आपको नहीं दिया है तो आप, और हाँ एक चीज़ और आपको अंतिम वेग जो है वो ज़ीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि वो ब्रेक लगा रहा है। तो पूछा क्या है, विराम अवस्था में कब पहुंचेगी, तो v बराबर ज़ीरो और t हमें निकालना है। तो हमारे पास एक सूत्र होता है, एक फॉर्मूला होता है v is equal to, okay, मतलब गति का पहला नियम u plus A T, ठीक है। V ज़ीरो है, u कितना है आपका ट्वेंटी है, a कितना है आपका प्लस का मैं लगा देता हूँ यहाँ पर, ओके, माइनस का ट्वेंटी फाइव, ओके। T कितना है भाई आपका, t जो है आपका समय हमें निकालना है, क्या करना है, t हमें निकालना है। तो आप एक काम करेंगे, t को यहाँ पर लिख दीजिए ट्वेंटी फाइव, टी यहाँ पर है, ओके, और यहाँ पर है ट्वेंटी, और ये क्या है, आप माइनस में जाएंगे तो इस साइड जाएंगे तो प्लस में वैल्यू आ जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव यहाँ पर लिख दीजिए, क्या लिख दीजिए ट्वेंटी फाइव यहाँ पर लिख दीजिए, और इस ट्वेंटी इस ट्वेंटी को यहाँ से हटा दीजिए, काटेंगे तो ये आएगा चार, ये आएगा पाँच, ओके। और आपका आप भाग लगाएंगे, पाँच का भाग चार में नहीं जाएगा तो पॉइंट लगाएंगे, फिर आप पाँच अट्ठे चालीस, तो आप पॉइंट एट आएगा, क्या आएगा पॉइंट एट सेकेंड आएगा।
क्या आएगा? Point eight second. ऑप्शन कहीं पर दिया है, बिल्कुल दिया, ऑप्शन नंबर टू थर्ड में हमें दिया हुआ है पॉइंट एट सेकेंड। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्या दिया है देखिएगा, दिया है एक पत्थर जिसका द्रव्यमान 10 किलोग्राम है उसको 2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के वेग से फेंका जाता है, उसका संवेग कितना होगा। अब संवेग पूछा है, संवेग मतलब आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए संवेग का। पैस देखिए मैंने पहले ही कहा है कि फॉर्मूले आपको याद होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है, संवेग बराबर आपका होता है द्रव्यमान। देखिए मैं एक काम करता हूँ, द्रव्यमान नहीं लिखता हूँ, ओके, यहाँ पर लिखता हूँ द्रव्यमान को मैं मास बोलूँगा, मास इनटू आपका वेलोसिटी, कौन सा वेग, ओके, क्या होता है, वेग होता है, मतलब वेग या त्वरण हम बोल सकते हैं। तो P is equal to M into V या M भी हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें दिया क्या क्या है, P हमें निकालना है, द्रव्यमान कितना है 10 है, ओके, आपका V यानी वेग कितना है 2 है, तो कितना कितना आ जाएगा भाई, बहुत सिंपल है, तो ये आ जाएगा 20, okay, K G kilogram metre square, metre second, sorry metre square नहीं आएगा, मीटर प्रति सेकंड आएगा। तो 20 कहाँ दिया, ऑप्शन नंबर 4 में दिया हुआ है, ये आपका उत्तर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 50 न्यूटन का बल, अच्छा का बल दिया है, ओके, ये का और ये बल अलग कर लीजिएगा, एक वस्तु पर एक बटे दस सेकंड के लिए लगता है। बल मतलब फोर्स जो लग रहा है हमारा, जो 50 न्यूटन का लग रहा है, ओके, और एक बटे दस सेकंड के लिए लगाया जाता है किसी वस्तु पर, वस्तु के संवेग में परिवर्तन कितना होगा, वस्तु के संवेग में परिवर्तन कितना होगा। वस्तु के संवेग में परिवर्तन का फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला क्या है, डेल्टा पी, ओके, क्या होता है, डेल्टा पी बराबर, ओके, या तो M V minus M U मैं कर लूँ, ठीक है, एम यू मैं यहाँ पर कर लूँ, या तो मैं ये कर लूँ, ठीक है, क्या कर लूँ, या तो मैं ये कर लूँ, या फिर मैं एम और एम बट और क्या कर लूँ मैं यहाँ पर इसको बटे में, मतलब इसको बाहर निकाल लूँ, एम को क्या कर लूँ, या तो मैं इसको बाहर निकाल लूँ, ठीक है, तो ये चीज़ होती है। अब देखिए फॉर्मूला क्या है हमारे पास, जो है वस्तु का संवेग हमें निकालना है, क्या निकालना है, वस्तु का संवेग हमें निकालना है। तो देखिए एक फॉर्मूला और होता है, फोर्स यानी कि जो बल है वो किसके बराबर है, संवेग में हुआ परिवर्तन अपॉन टी, संवेग में हुआ परिवर्तन अपॉन टी। तो यहाँ पर आपको देखिएगा फोर्स बराबर कितना दिया है, यानी कि बल बराबर 50 न्यूटन दिया है। अब इसमें जो परिवर्तन हुआ है वो आप कैसे निकालेंगे, वो ऑलरेडी आपको दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है आपको, ये ऑलरेडी दिया हुआ है, ओके, मतलब सॉरी संवेग तो आपको निकालना ही, ये तो आपको निकालना ही है, सॉरी फॉर दैट, ये तो आपको संवेग में हुआ परिवर्तन तो निकालना, डेल्टा पी मैंने लिख दिया, ठीक है। समय कितना दिया है, एक बटे दस दिया है, एक बटे दस को मैं एक बटे दस ना लिखकर मैं एक काम करता हूँ, इस दस को यहाँ पर लिख देता हूँ, मैंने लिख दिया दस, इस ज़ीरो से मैंने ज़ीरो को उड़ा दिया, यानी डेल्टा पी मेरा कितना आएगा, मेरा पाँच आएगा, पाँच किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये मेरा उत्तर हो गया। इतना सिंपल सा क्वेश्चन था और कुछ था नहीं इसमें, बस आपको फॉर्मूले पता होना चाहिए था, डेल्टा पी क्या है और आपका फोर्स जो है उसमें फॉर्मूला क्या लगता है, बल बराबर क्या होता है। देखिए बल के दो क्वेश्चन हैं, बल के दो फॉर्मूले होते हैं, एक बल बराबर द्रव्यमान त्वर, द्रव्यमान इंटू त्वरण, ओके, द्रव्यमान इंटू त्वरण, या फिर हम इसे बोल सकते हैं संवेग में हुआ परिवर्तन बटे समय, ठीक है। और यही आपका फॉर्मूला यहाँ पर संवेग में हुआ परिवर्तन बटे समय, ये आपका फोर्स कहलाता है या फिर बल कहलाता है, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें आपको देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, क्या है यह क्वेश्चन आपके, आपका जो है आपका चौबीस या पच्चीस तारीख में आया हुआ है, ठीक है। ये उस क्वेश्चन को आपको, अब मेरे पास ऑप्शन नहीं है, ओके, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन है चार किलोग्राम द्रव्यमान के एक वस्तु पर बल लगता है और उसके वेग की वेग की दस मीटर प्रति सेकंड से बीस मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तन कर देता है। वेग में कितना परिवर्तन आ रहा है, दस से वो बीस हो रहा है, ओके, आ, कर देता है। लगाए गए बल का परिमाण क्या है, लगाए गए बल का परिमाण क्या है, यानी फोर्स क्या है। आपको टोटल फोर्स निकालना है, टोटल फोर्स निकाल लीजिए भाई, क्या होता है फोर्स का फॉर्मूला क्या है, एफ is equal to आपका M A, F is equal to M A होता है। देखिए फोर्स के देखिए दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो आपका M is equal to M, okay, M F is equal to M A होता है, ओके, मास इंटू द्रव्यमान, ठीक है, मास, ओके, मास इंटू आपका आ, ये एक्सेलरेशन या फिर हम त्वरण बोल सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं, ओके, ये डेल्टा पी अपॉन टी, ये अभी हमने करा, अब हम इससे कर रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही फॉर्मूले जो हैं वो आपके बहुत काम के हैं। तो एम बराबर यानी मास बराबर कितना दिया है भाई, मास कितना दिया है जल्दी से बताइएगा। देखिए मास तो हमें दिया है, जो भी दिया है, ठीक है, कितना दिया है भाई मास, मतलब किसी चीज़ की जो द्रव्यमान है वो कितना, चार है, ओके। अब जो m है वो होता m, अगर आप m का यहाँ पर m का तो रोल हो गया, लेकिन अब a है, एक्सेलरेशन कितना है। अब एक्सेलरेशन होता है कितना, त्वरण में हुआ परिवर्तन, त्वरण में कितना परिवर्तन हुआ, अंतिम वेग, अंतिम वेग कितना है ट्वेंटी माइनस आपका प्रारंभिक वेग कितना था दस था, अपॉन में कुछ आएगा, अपॉन में कुछ आएगा भाई, अपॉन में टी आएगा, समय आएगा, क्योंकि वो समय बताना है, ओके, उस समय को आपको रखना पड़ेगा, ये अपॉन में टी आएगा, ठीक है, ये रख दिया मैंने। तो आप करेंगे चार, ओके, यहाँ पर आएगा दस इंटू यहाँ पर आएगा टी, ठीक है, आपका चालीस बटे टी आंसर आएगा। और टी अगर दिया होता, समय आपको दिया होता तो हम समय वहाँ पर रखते, यहाँ पर टी नहीं दिया है समय तो आप टी को यहाँ पर इस प्रकार से आंसर कर सकते हैं, तो इसका आंसर इस प्रकार से आएगा। ओके, बाकी स्टूडेंट जो है हो सकता है भूल गया हो समय लिखना बोलना। बाकी यहाँ पर अगर बात करें तो ये क्वेश्चन आया था और इस प्रकार से आंसर आ गया। अगर आ गया है 40 न्यूटन अगर आता है, देखिए अगर ऐसे मान लीजिए 40 न्यूटन है, ओके, समय दिया होता दो सेकंड तो आप करते 20 न्यूटन, ओके 20 न्यूटन ओके, आपका समय अगर सेकंड 20 न्यूटन प्रति सेकंड आपका आंसर आ जाता है वहाँ पर। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11 है, 10 किलोग्राम की एक वस्तु जो कि विरामावस्था में है, यानी कि आपका प्रारंभिक वेग जीरो है, पर एक 50 न्यूटन का बल यानी F बराबर 50 है, दो सेकंड में लगता है, यानी T बराबर दो है, वस्तु में उत्पन्न त्वरण क्या है? त्वरण मतलब एक्सेलरेशन क्या है, वस्तु में लगाया गया त्वरण क्या है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, F बराबर एम ए रख लेंगे हम। ओके, फोर्स कितना है आपका 50 न्यूटन है, आपका द्रव्यमान कितना है 10 है, ओके, समय कितना है दो है, समय सॉरी आपका यहाँ पर आ, समय तो हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, समय की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक्सेलरेशन निकालना है। जिससे इसको काट दिया तो ए बराबर आ गया 50 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है, या पर सेकंड स्क्वायर भी बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा वन आ गया, ठीक है, पाँच सॉरी पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आपका आंसर आ गया। अगला क्वेश्चन है, 10 किलोग्राम की एक वस्तु जो कि विरामावस्था में है पर 50 न्यूटन का बल दो सेकंड के लिए लगता है, वस्तु द्वारा प्राप्त वेग कितना है? तो देखिए दिया क्या क्या है हमें, पहले तो ये पता होना चाहिए दिया क्या क्या है भाई। आ, फो आपका द्रव्यमान यानी मास दिया है आपके पास, ओके दस, ठीक है, फोर्स दिया है, बल दिया आपको पचास न्यूटन, ठीक है, टी दिया है आपके पास दो सेकंड। निकालना क्या है आपका, आ, वस्तु द्वारा प्राप्त वेग कितना है, वस्तु द्वारा प्राप्त वेग यानी कि अंतिम वेग आपको निकालना है, ये आपको निकालना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर वेग निकालना है तो हमारे पास एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है, v equal to U plus A T, ठीक है, ये आपके पास है, आपके पास देखिए यहाँ पर आपको पास ए है, ए ए सॉरी ए नहीं है आपके पास, आपके पास टी है, मात्र टी है, और यू तो आपका ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि प्रारंभ में जो है वो विराम अवस्था में था, ठीक है, यू तो बी था, यू तो आपका ज़ीरो है। अब आपको एक चीज़ आपको पता है, एफ बराबर क्या होता है, एम ए होता है, क्या होता है, ए होता है। यहाँ से हमें क्या पता चल जाएगा, ए हमारे पास पता चल जाएगा, जो कि हमें यहाँ पर रख देंगे, ए को यहाँ पर हम रख देंगे, ठीक है, ए को हम यहाँ पर रख देंगे, यहाँ पर, ठीक है। अगर यहाँ पर रखेंगे तो ए निकाल लीजिए पहले, ये कितना है पचास है, ओके, एम कितना है आपका मास कितना 10, तो यहाँ पर डायरेक्ट रख देता हूँ मैं, ए आ जाएगा आपका, तो ए आ गया आपका पचास, आपका 5, कितना आ गया, ए आपका 5 आ गया, ठीक है, ए कितना आ गया, 5 आ गया। अब डायरेक्ट इस फॉर्मूले में रख दीजिए वहाँ पर, ओके, we बराबर हमें पता करना है, यू जो है जीरो दिया, यानी कि प्रारंभिक वेग जो है जीरो है, ओके, ए हमारे पास 5 है, टी बराबर कितना दिया, 2 दिया है, तो 10 आ जाएगा, क्या आ गया 10, ओके, 10 मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, क्या आ गया 10 मीटर प्रति सेकेंड आपका जो है वेग आ गया। ऑप्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर थर्ड में है, क्या है, थर्ड में है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, 21 न्यूटन, 21 न्यूटन के एक बल को 3 किलोग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु पर लगाया जाता है तो उत्पन्न त्वरण क्या है। त्वरण लिखा है भाई, त्वरण कर लीजिएगा, ओके, क्या करना है, त्वरण करना है, एक्सेलरेशन क्या है तो वो निकालना। एफ बराबर आपको एम ए लगा दीजिए, बस इतना सा क्वेश्चन है। फोर्स दिया है आपका 21, कितना दिया 21, ओके, आपका मास दिया है 3, एक्सेलरेशन निकालना है तो तीन सत्ते इक्कीस, तो 7 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आ गया, ऑप्शन नंबर 1 आ गया। इतना सा क्वेश्चन था। अब देखिए बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है, ओके, और ये जो है आपका आ, जो है अट्ठाईस तारीख को क्वेश्चन आया हुआ है, ओके, ये अट्ठाईस तारीख में से क्वेश्चन आया है, ओके सॉरी अट्ठाईस नहीं है, सत्ताईस तारीख को क्वेश्चन आया, सॉरी फॉर that. ये ट्वेंटी सेवन में आया हुआ क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप मतलब ये मैं ये नहीं कह रहा ये कॉम्प्लिकेटेड है, सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है पहले ही पढ़ लीजिएगा। एक 20 किलोग्राम द्रव्यमान की गोली 2 किलोग्राम की बंदूक से 150 मीटर प्रति सेकंड के प्रारंभिक वेग से छोड़ी जाती है। बंदूक का प्रतिक्षेपित प्रतिक्षे प्रतिक्षित जो है वेग क्या है, ओके, प्रतिक्षेपित होता है यहाँ पर, ओके, प्रतिक्षेपित होता है, इसको प्रतिक्षेपित कर लीजिएगा। प्रतिक्षेपित का मतलब होता है, देखिए मान लीजिए, जैसे मान लीजिए ए जो है एक बंदूक है, ठीक है, ए एक बंदूक है और बंदूक से निकलने वाली गोली जो है बी है, ठीक है। अब होता क्या है, जब बंदूक में से गोली निकलती है तो एक तो बंदूक इधर जाती है और आपकी गोली इधर जाती है, मतलब सॉरी गोली इधर गई है आपके पास ये बी की ओर और बंदूक पीछे जाती है। यहाँ पर कौन सा नियम लगता है, हमारा जो गति का है वो तीसरा नियम यहाँ पर लागू होता है। गति का कौन सा तीसरा नियम हमारे पास लागू होता है। अगर आपको कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि आपको बंदूक दी है या तोप दी है या कुछ भी ऐसी चीज़ दी है जिसको वो मतलब जिसमें गति का तीसरा नियम जो है वो लग रहा है, क्या लग रहा है, तीसरा नियम लग रहा है, और यहाँ पर प्रतिक्षेपित वेग मतलब निकालना है आपको, क्या निकालना है, जो आपको निकालना वो निकालना आपका बंदूक का पीछे की ओर जो वेग है, यानी आप जब बंदूक चलाओगे, बंदूक चलाने के जो बंदूक पीछे आएगी वो उसका वेग आपको निकालना है, ना कि आपको दिया तो देखिए गोली का वेग तो दिया है कि गोली चलाने के बाद बंदूक से डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटे के जो है से जो है वो क्या करती है, आ, मीटर प्रति सेकंड से वो है ट्रेवल कर रही, लेकिन बंदूक का निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला सिंपल सा होता है, या तो बंदूक हो या तोप हो, कुछ भी हो, इस प्रकार का अगर थर्ड लॉ ऑफ मोशन लग रहा है तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है वी जी, जी कैपिटल में आएगा, ओके, जिसका एम स्मॉल एम फिर बी, ओके, और आपका V small B, okay, upon में आएगा यहाँ पर कैपिटल एम और यहाँ पर आएगा जी। अब इन चीज़ों को समझ लीजिए क्या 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 है। यहाँ पर हमारे पास माइनस में आता है ये, ये माइनस में क्यों आता है प्रतिक्षेपित वेग? क्योंकि एक्चुअल में जो प्रतिक्षेपित वेग है वो माइनस में इसलिए आएगा कि जो बंदूक गोली है वो आगे जाएगी, ओके, और जो बंदूक है वो पीछे जाएगी, इसलिए ये माइनस में है। भाई कभी कभी इसका माइनस में आंसर दे रखा होता है या, या फिर नहीं दे रखा होता है, ठीक है। बंदूक विराम अवस्था में, विराम अवस्था की स्थिति में थी, ओके, जिससे वो बाद में क्या जाएगी, वो गति में, गति, गति उस, गति उसमें आ जाएगी, इसलिए जो पीछे जाए, पीछे जा रही है वो, और पीछे जाने से क्या है उसको हम माइनस से डिनोट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर कैपिटल जी जो है वो क्या है, कैपिटल जी है आपकी गन की वेलोसिटी, क्या है, गन की वेलोसिटी होती है, ठीक है। कैपिटल एम क्या है, यहाँ पर लिखते जाइएगा, ओके। कैपिटल एम क्या होता है, गन का द्रव्यमान है, ओके, या फिर मास बोल सकते हैं। अच्छा, स्मॉल एम बी क्या है आपके पास, स्मॉल एम बी है बुलेट का मास, और small V B M, okay, small ये वाला जो है वो क्या है, वो आपका बुलेट की वेलोसिटी है, क्या है, बुलेट की वेलोसिटी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सारी चीज़ें रख देते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या दिया है आपको, 20 ग्राम द्रव्यमान। अब अगर ग्राम में दिया है आपको, ग्राम में दिया है, क्या दिया है, ये ग्राम दिया है, 20 ग्राम दिया है, और बाकी आपको ये क्या दी है, आपको ऐसा यूनिट दी है, मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड। तो ग्राम को हमें चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, ऐसा यूनिट में करना पड़ेगा। 20 ग्राम, ओके, ग्राम से हमें किलोग्राम में बदलना है, तो 1000 का क्या करना पड़ेगा, हमें भाग करना पड़ेगा। जीरो से मैंने जीरो काट दी, दो जीरो आ जाएंगी, तो पॉइंट जीरो पॉइंट, ओके, ये आ गया आपका आंसर, ओके, ये आपका आंसर नहीं आया, ये आपका जो है हमारा जो है द्रव्यमान यहाँ पर हमने निकाल लिया, ठीक है, हमारा द्रव्यमान ये यूनिट हमने सही कर ली। तो इस फॉर्मूले में रख देते हैं डायरेक्ट, ओके। एम कितना है हमारे पास, एम बी कितना है, जीरो माइनस में लिखिए नहीं लिखिए कोई दिक्कत नहीं, इसको करने की जरूरत नहीं है, ओके। आपकी जो बंदूक की वेलोसिटी है वो कितनी है, 150 है, ओके। आपका जो गन का द्रव्यमान है वो कितना है, आपका गन का द्रव्यमान यानी कि गन की जो भार है वो कितना है, 2 है, ठीक है। अब एक काम करिए, इस 2 को इससे काट ली, यहाँ पर बचेगा 1, कितना बचेगा 1, और 1 का इंटू करेंगे यानी कि आपका पॉइंट जीरो वन का इंटू करेंगे, ये वाला जो है हमारा हट ही गया, ये हमने काट ही दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो ये बचा, तो आप देखेंगे 1 2 यानी कि 1.5 कितना आएगा, 1.5 मीटर प्रति सेकंड जो है आपका, ये आपका आंसर आ जाएगा। ये क्या आएगा, ये आ जाएगी बंदूक जो है विपरीत दिशा में जब जा रही है तो उसकी स्पीड कितनी होगी। ओके, तो 1.5 मीटर पर सेकंड ये इसकी स्पीड होगी, ध्यान रखेंगे, ये हमारा आंसर होगा। ओके, तो आई थिंक ये वीडियो जो है आपको हेल्पफुल लगी हुई। वीडियो अगर हेल्पफुल लगी है तो लाइक और शेयर कर देंगे। इसी प्रकार की वीडियोस मिलती रहेंगी रेगुलरली। और आपको एक और वीडियो आएगी, देखिए 2 से 3 वीडियो में बनाऊंगा। ओके, और सारे के सारे क्वेश्चन हम कर लेंगे, बल से हो चाहे गति से हो या गतिज ऊर्जा से हो, संवेग से हो। ओके, अभी 2 टॉपिक और बचे हैं, अभी मैंने 2 टॉपिक आज कम, ख़त्म करें, कल 2 टॉपिक और करेंगे। फिर हम मोलर जो है, हम मोलर वैल्यू कैसे निकालते हैं वो देखेंगे, केमिस्ट्री भी देखेंगे, फिजिक्स भी देखेंगे और अदर टॉपिक भी हम देखेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।